अब जानते हैं कर्ज, डर, शादी, नौकरी, बीमारी, संतान और यहाँ तक कि संपत्ति से जुड़ी हर तरह की समस्या से निजात पाने के लिए आपको किस तरह का दीपक घर में जलाना चाहिए। पंडित जी बताइए, इन तमाम समस्याओं को दूर करने के लिए कौन सा दीपक हम जलाएं घर में?
देखिए, किसी बड़ी मनोकामना की पूर्ति के लिए आटे का दिया जलाया जाता है। आटे का दिया पवित्र और शुद्ध माना जाता है। आटे का दिया और आपने देखा हो या ना देखा हो, लेकिन जब शादी होने लगती है और मंडप में वर आता है तो उसकी आरती करने के लिए आटे के दिए में चतुर्मुखी बत्ती डालकर चार बत्तियों वाला दीप जलाकर कन्या का पिता वर की आरती करता है और वर को भद्रपीठ पर पीढ़े पर बैठने के लिए कहता है। आटे का दीपक जलाने से कर्ज से मुक्ति मिलती है, भय से मुक्ति मिलती है, विवाह में देरी हो रही है, नौकरी, बीमारी, संतान, संपत्ति, क्लेश, कानूनी मामलों जैसी समस्याओं से और आर्थिक संकट से मुक्ति मिलती है। कुंडली में अगर पितर दोष है तो पीपल के पेड़ के नीचे आटे का दिया जलाने से हर प्रकार की शांति मिलती है। ये उपाय लगातार 21 दिनों तक करें। गेहूं के आटे का दीपक हर मनोकामना को पूर्ण करता है, विवादों से मुक्ति दिलाता है। विरोधियों को परास्त करने के लिए उड़द के आटे का दीपक बनाकर जलाना चाहिए। घर में सुख शांति के लिए मूंग के दाल के आटे का दीपक जलाना चाहिए। ये सब दिए आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। जय मां विंध्यवासिनी।